गुड मॉर्निंग, मैं Navin Kumar Singh, director platform education centre private limited, Patna. आप देखे होंगे कि जो स्टूडेंट खास करके नए बच्चे जो अभी जस्ट प्लस टू पास किए हैं या प्लस टू का एग्ज़ाम देना है, अभी INDIAN AIR FORCE का एक्स ग्रुप और वाई ग्रुप की वैकेंसी आई हुई है, उसका फॉर्म भरा जा रहा है और इसका एग्ज़ाम संभवतः 18 से 22 अप्रैल के बीच में होना है। इसमें बहुत सारे वैसे भी बच्चे हैं जो कि छः महीने से साल भर से सीरियसली तैयारी INDIAN AIR FORCE का कर रहे हैं। तो ये स्पेशली ये वीडियो उन्हीं के लिए है कि पहली बार हम एयरफोर्स का टेस्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं या अधिक से अधिक प्रैक्टिस के लिए बैच लाने जा रहे हैं। वैसे भी प्लेटफॉर्म Test series के लिए और इस तरह के छोटे-छोटे बैच के लिए फेमस रहा है और इसके लिए बेहतर प्रयास करता रहा है और हमेशा एक क्वालिटी मेंटेन करता रहा है, क्योंकि रिजल्ट इन्हीं सब छोटे-छोटे चीज़ के माध्यम से होता है। अधिक से अधिक प्रैक्टिस करने से होता है, अधिक से अधिक रिवीजन करने से होता है, सब्जेक्ट वाइज प्रैक्टिस करने से होता है, कम समय में मैक्सिमम कैसे क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं उससे होता है। तो इन्हीं छोटी-छोटी बातों को ध्यान में रख करके आपका इसी वेडनेसडे से हम एक शाम में छः बजे से नौ बजे तक, चूँकि आपका पता है कि INDIAN AIR FORCE में एक्स ग्रुप में मैथ से 25 क्वेश्चन पूछा जाएगा, फिजिक्स से 25 क्वेश्चन पूछा जाएगा और 20 क्वेश्चन आपका इंग्लिश से रहना है। तो एक सब्जेक्ट वाइज टेस्ट, मैथ का टेस्ट 25 क्वेश्चन का और 25 क्वेश्चन का फिजिक्स का और 20 क्वेश्चन का इंग्लिश का, तीनों का अलग-अलग टेस्ट और तुरंत उसी समय सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट डिस्कशन। इसका एक स्पेशल बैच हम तीन घंटे का डेली, आप दिन भर खुद से प्रैक्ट-, पढ़िए, प्रैक्टिस कीजिए, रिवीजन कीजिए, लेकिन शाम में अगर तीन घंटा हमको समय देते हैं छः बजे से नौ बजे तक, तो हमको लगता है कि एक कम समय में बेहतर रिवीजन हम आपको दे सकते हैं, आपका परफॉर्मेंस लगातार इम्प्रूव करेगा, इसकी हंड्रेड परसेंट गारंटी है। और जब ये टेस्ट कुछ दिन आप सब्जेक्ट वाइज दे लेंगे तो बीच-बीच में हम फुल सिलेबस का टेस्ट भी आपका लेते रहेंगे और आपको स्कोर भी हम बताते रहेंगे कि आपका जो तैयारी का स्तर क्या है, क्योंकि आप घर में कितना भी सेट बनाते हैं, रूम पर कितना भी सेट अकेले बनाते हैं तो रियल एवोल्यूशन नहीं हो पाता है, आप शेर बनते हैं। जब यहाँ आपका सवा शेर से पाला पड़ेगा, जब अन्य स्टूडेंट से पाला पड़ेगा या नंबर ऑफ स्टूडेंट अगर टेस्ट में अधिक से अधिक रहता है तो उसके बीच जब आप सेट बनाएंगे तो आपको अंतर समझ में आएगा कि तुलनात्मक रूप से आपका परफॉर्मेंस क्या रह पाता है, दूसरे बच्चों की तुलना में आपका परफॉर्मेंस क्या रह पाता है। और जब यहीं पर इतने बच्चों के बीच बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रह पाएगा तो क्या उम्मीद करते हैं जहां उतने अधिक संख्या में बच्चे एक साथ बैठते हैं कंपटीशन में तो आपका रिजल्ट हो जाएगा, कतई संभव नहीं है। दूसरा कि खुद का कमजोरी हमेशा पता चलता है, जनरली देखने को मिलता है कि स्टूडेंट हम पूरा सिलेबस पढ़ लिए हैं, INDIAN AIR FORCE का सिलेबस समाप्त कर लिए हैं, लेकिन जब सेट बनाने की बारी आती है, क्वेश्चन हमसे बहुत ज़्यादा नहीं बन पाता है या क्वेश्चन में कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा होता है, तो उसी को मेंटेन रखने के लिए, उसी के इम्प्रूवमेंट के लिए ये छोटा-छोटा बैच स्टार्ट किया जाता है। तो एक मिनिमम फ़ी में ये बैच हमारा दिया जा रहा है। आगामी वेडनेसडे से ये बैच स्टार्ट होगा। विशेष जानकारी के लिए ऑफिस आकर के आप प्लेटफॉर्म के ऑफिस आकर के ऑफलाइन मोड में इसका इंक्वायरी कर सकते हैं और चाहें तो एक दिन दो दिन आप क्लास करके भी आप इसका देख लें, टेस्ट दे करके यहाँ देख लें, टेस्ट में प्रेजेंट होकर के क्लास में आप देख लें, तो आपको आ, समझ में आ जाएगा कि इससे कितना फ़ायदा होना है हमको। और अगर इसका फ़ायदा अगर आपको समझ में आती है, इससे फ़ायदा होता है, तो ही बैच को आपको कंटिन्यू करना है। तो उम्मीद है कि अगर दो महीने भी जम करके आप प्रैक्टिस हमारे साथ कर लेते हैं तो हमको पूरा भरोसा है कि एयरफोर्स में आपका रिजल्ट होने की मैक्सिमम संभावना रहेगी। तो चलिए इस वीडियो में हम इतना ही रखेंगे और एक बार आपको विश्वास जताना है प्लेटफॉर्म पर कि एयरफोर्स का जो भी प्रैक्टिस के लिए लाया जा रहा है सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट, उससे आपको मैक्सिमम बेनिफिट होगा। इसके लिए हम आपको आश्वस्त करते हैं। चलिए धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक।